वेलकम वेलकम रूबी के किचन में वेलकम मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स को बेरा प्यार भरा सलाम आज हम जड़ पड़ बड़े मज़ेदार सी पास्टा कबाब बनाते हैं वो भी मेरे स्टायल में तो चले स्टार्ट करते हैं अगर आपको मेरे वीडियो अच्छी लगती है तो लाल सबस्क्राइब कर बटन दबाएं बराबर पर ये बेल का जो आइकॉन है इसको दबाने से आपको मेरी रेसिपी सबसे पहले फ्री में देखने मिलेगी वीडियो अच्छी लगे थम्स अप दें तो देखे हमाइपस यह कीमा है जो के है एक पांड याना आधा किलो के असपस दुलाबा है और राइ पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं है जैसे कबाबों में पानी नहीं चाहिए होता है तो चले में जड़ पट इसमें मसाली डाल देते जो-क एक तरह दो करें तो युह रेया है कि आधा टीसब्डून काली मिर्चो का पावडरर आधा टीसपून चिकन पौड़र यानी नोर reacts की के एक क्यूप डाल दे आधा टीसपून गालिग पावडर इसके बजाए आप गाल्ग का यन्याल अलसं का पेज़ बीड औल सकते हैं, एक टीस्पून और एगवने एक टीस्पून, गरश्ट पैपर यहनि कुटिय मरचेए, और आधा टीस्पून नमक, ये सब डाल देंगे इसमें, और एगवने आपके पास ना हो, सिट्ट कर सकते हैं, जब भी चिकन पाउडर डाले तो नमक जो है वो कम डाले चले सोय सॉस की तरह है जब सोय सॉस भी डालते है तब नमक कम डालते है इसी तरह चले ग्लफ पैंते है इसमें डालेंगे हम एक टेबल स्पून तेल अर इसको मेरेणगे हम अच्छे से बस्पूर लेंगे हैो मश्पूर निए करेंगे अर इसको मुझकी अच्छे से मिखxis कर लेंगे इक तम मसल मसल के नहीं करेंगे इसे क्या होगा थोड़ी सी हरो जाती ही कबाब dispara की अभी बना रहे हैं ऊशके लिए तो चले यह हो गया तैए कर लेंगे कि हमें कितना चाहिए तो ये इस तरह से हमने कर दिया फ्लैर्ट और इसको हम्छार कर लेंगे कि चले तद ही वटतते हैं और एक चपली कबाद की तरह बनाते हैं थोड़ा से लuhई हमेंreu संच अभी कर लिया तो देखे हमाया पैस यहां पास्टा है आपको जिस तरह का भी पास्टा पसंद हो आप ले सकते मेरा फैटेची नहीं है तो चले इसमें से हम जैसे दस या बारा के आसपास नूडल्स लेंगे और यहां सेंटर में रख देंगे और इसको बन कर देंगे जैसे वह सलाखों में बनाते है उसके बज़ा हम स्पिगेटी में बनाएंगे तो यह देखे हैं हमने चिपका दिया है और अब थोड़ा सा पानी लेंगे और इसको अच्छे से दबा देंगे और यह रखते जाएंगे यहां इसी तरह से सारी कर लेंगे तो बस दस बारा के खरीब लेंगे और अगर आपकी पतली तो जादा ले ले लें समझ में आ गया ना कि इसके आसपास इसको लपेटना है तो आप ऐसे भी कर सकते हैं कि जैसे कबाब ना बनाई हो और डाइरेक्ट इसको लपेटें बस स्लो करेंगे और मीट जो है ना वो हमारा फैट वाला होना चाहिए और अगर फैट वाला नहीं है तब थोड़ा सा गी डाल दें तो बस इसी तरह से रखते जाएंगे शुरू में आपको लगेगा कि शायद चिपक नहीं रही है लेकिन आराम आराम से दबाते जाएंगे तो फिर एजीली चिपकती जाएगी तो टेक योर टाइं आराम आराम से करें यह देखे है हमाई लास्ट भी हो गई अब इसका चूला ओन करते हैं यहां जो हमने पैन रखा है मीडियम रखते हैं और इसमें थोड़ा सा तेल डालते हैं अराउंड तीन टेबल स्पून देखे तेल थोड़ा बहुत गरम हो गया अब इसमें हम डालेंगे एक टीस्पून लसन का पेस्ट और इसको हम सौटे करेंगे और अब इसमें हम एक एक करके अपनी कबाब डाल देंगे तो यह देखेंगे यह उठाएंगे और इस ता से डालेंगे तो बस हमारा चूला मेडियम पर है और यह एक साइट पर हम रखेंगे चार से पाच मिनट फिर पलतेंगे तो चले मिलते हैं चार पाच मिनट पर देखेंगे पाच-शे मिनट हो गई है इस साइट पर अब हम पलटते हैं यह देखे कलर भी उपर से चेंज हो गया है इसे पता लग रहा है कि नीचे का पॉशन हो गया है यह देखेंगे कितना शांदार हो गया तो बस अब इस साइट पर रखेंगे 5-6 मिनट देखेंगे 6 मिनट और हो गया है खुश्बूए लस्टन की भी बड़ी अच्छी सी आ रही है पकपके इसमें से तब आप क्या करेंगे हम इसको थोड़ा सा किनारा कर लेंगे किनारे करके और यह वाला जो पोशन है इसमें ह इसमें डालते हैं इसको अब हम सौटे कर लेंगे पैन को थोड़ा सा इस सरह से कर लेंगे के में जो है टार्गे है हमारा शिम्ला मिर्च तो इसको हम थोड़ा सा सौटे कर सेके और उसको तो हमने 12 मिनट पका लिया है तब उसको थोड़ा किनारे कर देंगे अगर आपका प शैनी मज़ेदार सी हो गई है अब देखें यह हमारी कुछ गारडन की कुछ मिर्च पड़ी भी है यह डाल देते हैं थोड़ी सी बहुत जादा स्पाइसी तो करना नहीं है और यह तेज नहीं होती है लेकिन यह थोड़ी प्यारी लगेगी जो मुस्ट टॉप पॉपिलर शे और रिफ्रेशिंग सी फीलिंग में और मजा आता है बनाने में देखें थोड़े बहुत सौटे हो गया है अब इसको पैन को हम ठाके यह रखते हैं और यह थोड़ा सा डिस्ट्रिब्यूट कर देते हैं हर जगा क्योंकि हमें एक जगा तो रखना नहीं है और कबाब को हमा अब हे ले आते हैं सैंटर ऐवे देखें यह हमात पास टुमैटो प्यूरी ग्राइंट किया वाई जह हमने डिमेत प्यूरी बनाया था उसको ग्ररें देखा दो और यह ड़ोई तब आप क्या करें टुमैटों को ग्रिक डोब ऑ कर लिक कर देखें छिलका है अब इसको कि अब इसको हमें थोडगं साट्भ और आप लिट करना है तो डा इडियोट करने के लिए मैंने यह टीड कप गरम-पाणी लिया is के अंधर में डालूँगीечение टीपूण चिकन का पॉड़र आ आधा टीपूर और आधा टीपूर चिकन का पौउडर आधा टीपून और इिड पाउडर, यह सब चला जाएगा हमारे नीम गरम पानी में और इसको हम हिला लेंगे, चले, अब इसको पी लेते हैं, हाहा, जास्ट किडिंग, इसमें डालेंगे, अगर आपके पास औरिगनो ना हो, तब स्किप कीजेगा, कोई इतना मसला भी नहीं है, चले, चूला हमारा मी 40-45 मिनिको तक और अफिर देखेंगे को लग कैसा रहा है , एक हमारी नूडल्स खिली-खिली सी वेश्य गई है, मज़े दार नो यह देखें, सारी नूडल्स जहा है, वह खkal गई है, तो बस यह देखें, यह मज़े से पख गया है, यह चूला यह तबेडिया है, अब इसम अगर आपको डालनी है और अगर आपके पास है तो सही अधर वाइस ये भी बहुत अच्छा है तब हम ये सारी कबाप्स पे थोड़ी थोड़ी डाल देंगे तो ये तक्रीबन एक एक दो टेबल स्पून के आसपास जितनी आपको अच्छी लगे इतनी डाल दें और अगर नहीं डालेंगे तब भी बहुत अच्छा लगेगा है तो डाल दें अधर्वाइस कोई जरूरी नहीं है चले अब ये डाल दी हमने तब इसको हम दोबारा कवर कर देंगे ऐसे चार-पांच मिनित के लिए और चूले को हम कर देंगे मीडियम लो है तुअ मिलते है चार पांच मिनट में देखें पांच मेंट हो Do गई चूले को करते बंद खुशबूए फदरना कह रही और खूर के देखते हैं एबराकदैब ये हैं धे कितना यमी कोड़ करते हैं देखें कितनी खुब्सूरत लग रही है और यह स्वदस सास तो देखा कैसे जटपट हमाई स्वदस हाई-फाई तरीके से पास्टा कबाब बन गया और अब मैं ट्राई करती हूँ और आप लोगों को बताती हूँ कि लग कैसा रही है खुश्बूएं तो शानदार आ रही है चला अब मैं बताती हूँ आपको कबाब लग कैसी रही है हुम् खतरनाक और यह सॉस हुम् खतरनाक है और फिर महनत भी नहीं है कबाब का जायका भी इतना परफेक्ट है और टुमेटो ने उसको इतना अच्छा सा कर दिया गाली की खुश्बू भी बड़ी अच्छी से आ रही है और यह देखा यह जो पास्टा अंदर जो है वो गोश्च के साथ पके उसकी कंसिस् और फिर यह देगे सेपरेट पास्टा कितना मज़ेदार है और गजब का है बनाना बनता है आप लोगों के लिए एक बाइट खाना जरूरी है अब आप लोग जल्दी जाएं बनाएं बस यह याद रखिएगा कबाब जो है बहुत बड़ी नहीं बना दीजगा थोड़ा करने के बाद करीमा बहुत भी नहीं ले लीजेगा और जितना होड़ कर सकता है पास्टा इतना डाले ज्यादा डाले कम डाले कोई फरक नहीं पड़ता थोड़ा सा टाइम दे दें बागी तो कोई हर्जी नहीं है मज़ेदार सूपब बनाएं मज़े करें खूब धमाल मच हैं चले चलती हूँ दुआओं में याद रखिए का इंशाला फिल लौट के आओंगे सिंपल फन मज़ेदार रेसिपे के साथ लव यू आल बाई अल्ला हापिस